मेरी बेहनों और मेरे भाईयों आपके इस प्रेम भरे स्वागत के लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ मुझे मालुम था कि आज मीटिंग है लेकिन मन में सोचा था कि मुझे शायद भाषन देनी की जरूरत ना पड़े तो मैं भाषन नहीं देती आप से दो शब्द कहती हूँ जो मेरे दिल में है पहली बार मैं गुझरात आई हूँ और पहली बार साबर मती के उस आश्रम में गई जहां से महत्मा गांधी जी ने इस देश की आजादी का संगर शुरू किया था और मैं बता नहीं सकती आपको कि वहाँ उन पेड़ों के नीचे बैठे हुए भजन सुनते हुए मेरे दिल में क्या भावना जागी ऐसे लगा कि आशू आने वाले हैं क्योंकि मैंने उन नेश भक्तों के बारे में सोचा जिन्होंने जीवन संगर्ष किया जिन्होंने इस देश के लिए अपनी जान दी सब कुछ त्याग कर दिया जिनके बलिदानों पर इस देश की नीव डली है वहाँ बैठे हुए मन में ये बात आई कि ये देश प्रेम सद्भावना और आपसी प्यार के आधार पर बना है आज जो कुछ देश में हो रहा है उससे दुख होता है और आप सब यहाँ इतनी तादाद में आये हैं मैं दिल से आपको कहना चाहती हूँ कि इससे बड़ी कोई देश भक्ती नहीं है कि आप जागरुक बने आपकी जागरुकता एक हत्यार है आपका वोट एक हत्यार है लेकिन ये एक ऐसा हत्यार है जिससे किसी को चोट नहीं पहुचानी किसी का दुख नहीं करना किसी का नुकसान नहीं पहुचाना ये एक ऐसा हत्यार है जो आपको मजबूत बनाएगा आपको बहुत गहराई से सोचना पड़ेगा कि ये चुनाव क्या है इसमें आप क्या चुनने जा रहे हैं आप अपना भविष्य चुनने जा रहे हैं फिजूल के मुद्दे नहीं उठने चाहिए जो मुद्दे उठने चाहिए वो ये होने चाहिए कि आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है आप आगे कैसे बढ़ेंगे नौजवानों को रोजगार कैसे मिलेगा महिलाएं सुरक्षित कैसे महसूस करेंगी अपने आपको आगे कैसे बढ़ेंगी किसानों के लिए क्या किया जाएगा ये चुनाऊई मुद्दे है और आपकी जाग रुकता ही इन मुद्दों को आगे ला सकती है तो मैं आपसे आग रह करना चाहती हूँ कि सोच समझ के इस बार आप निर्नेले जो आपके सामने बड़ी बड़ी बाते करते हैं बड़े बड़े वादे करते हैं उनसे पूछिए जो दो करोड रोजगार उन्होंने आपको जिनका उन्होंने आपको वचन दिया था वो रोजगार कहां है उनसे पूछिए कि जो पंद्रा लाख आपके खाते में आने थे वो पंद्रा लाख कहां गए जिन महिलाओं की सुरक्षा की बात करते थे उन महिलाओं को किसने पूछा हैं पाथ सालों में सही सवाल करिए इस चुनाओं में आगे आने वाले दो महीनों में आपके सामने तमाम बुंते उचा ले जाएंगे आपकी जाग रुकता ही इस देश को बनाएगी ये आपकी जिम्मेदारी है आपकी देश भकती इसी में प्रकट होनी चाहिए तो यहां पे जहां से हमारी अजादी की लड़ाई शुरू हुई थी जहां से गांधी जी ने प्रेम की आवाज उठाई थी सद्भावना की आवाज उठाई थी अहिंसा की आवाज उठाई थी मैं सोचती हूँ यहीं से आवाज उठनी चाहिए जो अपनी फित्रत की बात करते हैं आपके सामने आप उन्हें बताईए कि इस देश की फित्रत क्या है इस देश की फित्रत है कि जर्रे जर्रे में सच्चाई ढूंड के निकालेगी इस देश की फित्रत है कि नफ्रत की हवाओं को प्रेम और करुणा में बदलेगी यह आवाज आप यहां से उठाईए आने वाले दिनों में सही निर्णे लीजिए सही मुद्दे उठाईए सही सवाल करिए क्योंकि यह देश आपका है आपने बनाया है मेरे किसान भाईयों ने बनाया है मेरी बहनों ने बनाया है जो रोज सुभे शाम मेहनत करती हैं नौजवानों ने बनाया है और किसी ने यह देश नहीं बनाया है यह देश और किसी का नहीं है इस देश की हिफाज़त सिर्फ आप लोग कर सकते है आप एक एक जना जो यहां बैठा है इस जिम्मेदारी को समझिए आगे जैसे परेश जी ने कहा आजादी की लड़ाई से कोई कम नहीं है हमारी संस्थाए नश्च की जा रही है जहां देखिये वहां नफरत फैलाई जा रही है और हमारे लिए आप के लिए इस से बड़ी चीज कोई नहीं हो सकती कि हम देश की हिफाज़त करें हम देश के लिए काम करें और देश के विकास के लिए आगे बढ़ें और एक अठे आ झाल, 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 झाल